नमस्कार मैं दिगंबर कश्याप नियूरोथरिपिस्ट आज हम बात करेंगे IBS यानि Irritable Bowel Syndrome पेड़ संबंदित एक ऐसा रोग जो किसी रिपोर्ट्स में आता नहीं है और एक अनुमान के नुसार कह दिया जाता है कि आपको IBS हो गया है क्योंकि हम चाहे कोई भी टेस्ट करा लें चाहे आप ultrasound करा लें endoscopy करा लें colonoscopy करा लें कोई blood test करा लें किसी भी रिपोर्ट्स में यह नहीं आता कि आपको IBS हो गया है एक अनुमान के अनुसार या कुछ लक्षडों के अधार पर आपको कह दिया जाता है कि आपको IBS हो गया है हमारे देश की आज यह एक बहुत बड़ी problem बन गई है यह बीमारी ज़्यादतर देखा जाते हैं कि युवा वर्ग में हो रही है यानि कि जिनकी उम्र 18 वर्ष से 30 वर्ष के बीच है ऐसी लोगों में IBS होता है ऐसा देखा जाते है और अगर हम compare करें तो पुरुसों की आईलाओं में यह बीमारी जादा होती है जिनको भी IBS होता है उनको पेट में मरोड एठन चुबान ब्लोटिंग भूग का ना लगना डिप्रेसन हो जाना एंजाइटी हो जाना सरीर में ठकावट रहना निन डिश्टर्ब हो जाना भूग कम लगना पेट का डेली साफ ना होना मोशन बंद करना आना टुकड़ों में आना ऐसे लक्षण निरंतर देखे जाते हैं और ऐसे लोगों का निरंतर वजन कम हो रहा होता है बहुत से पेशेंट बताते हैं कि उनका 10 किलो 15 किलो या उससे भी अधिक वजन कम हो गया है यह बीमारी इंटेस्टाइन संबंद है यानि कि हमारी जो लार्ज इंटेस्टाइन है वो इससे सबसे ज़्यादा प्रभावित हो रही है लार्ज इंटेस्टाइन की जो मूमेंट है वो ठीक प्रकार से नहीं हो रही होती है इसमें एक प्रोसीज होता है जिसे हम पैरिस्टेल्टिक मूमेंट के नाम से जानते ह एक जिग-जग मुमेंट हो रही होती है जैसे हिलोरे उट रही होती है यानि कि उसका काम होता है जो भी हमने खाना खाया वो इंटेस्टाइन के रास्ते होते वे मल्क के द्वारा हमारी बॉड़ी से भार निकलना चाहिए जब इंटेस्टाइन की परिस्टेल्टिक मुमेंट slow हो जाती है यानि कि जो धकेलने का process है वो slow हो जाता है तो हमें motion नहीं आता और वो मल वहीं पड़े-पड़े सड़ता रहता है उसके side effect के कारण से हमें gas, acidity, bloating, peat में मरोड, उचुभान ऐसे लक्षण हिरनतर देखे जाते हैं इसको हम तीन category में divide करते हैं IBS-A, alternate IBS, यानि कि कभी constipation होगा, कभी diarrhea होगा, IBS-D, इसमें जरतर constipation ही रहता है और IBS-D, ऐसे patient को निरंतर motion जब भी आता है, lose आता है ऐसा होता है IBS, यह जरतर उन लोग को होता है जो वजन का काम जादा करते हैं यानि कि अपनी capacity से ज़्यादा वो वजन उठाते हैं, जिम जाते हैं या कोई उनका job इस प्रकारगी है जिसमें उनको निरंतर वजन उठाना पड़ता है उसके कारण से उनकी intestine प्रभावित होती है और IBS बीमारी हो जाती है या ये बीमारी उन लोगों को जादा होती है जो भार का खाना जादा खाते है मिर्च मसाले जादा खाते हैं, तला हुआ जादा खाते हैं, मैदा से बनी चीजों का जादा सेवन करते हैं smoking जादा करते हैं, drink जादा करते हैं किसी प्रिकारगी उनको डिप्रेशन रहता है उनको एंजाइटी रहती है कुछ ऐसी परिशानी है जो उनको बार-बार आकर घेरती है यानि कि वो निरंतर सोचते रहते हैं बार-बार वो सोचते रहते हैं जिसके कारण से उनका पूरा डैजेस्टिव सिस्टम प्रभावित ह हो जाता है जिसके कांड से उनकी interest agent वी प्रवावित होती है और interest agent का moment वाला process है परिश्टिलिक moment है वो slow हो जाती है और उनको IBS की problem हो जाती है ऐसा होता है IBS अब patient doctor के पास जाता है वो सुचते हैं कि मैं doctor के पास जाता ठीर हो जाऊंगा सबसे पहले उसके बहुत सारी टेस्ट कर जाते हैं, एंडोस्कॉपी, कॉरोनोस्कॉपी, बिलाइड टेस्ट, के वर पेशेंट आता है, लेकिन रिपोर्ट्स में कुछ आता नहीं है, और कुछ लक्षनों की आधार पर उसको ये कह दिया जाता है, कि आपको IBS हो गया है, और आप ज्यादा उसको कह दे जाता है कि आप साइक्रेट्रिस्ट के पास जाओ, मनोची के पास जाओ, अपने ब्रेन को थोड़ा रिलेक्स करो, आप ज्यादा मत सोचो, लेकिन उसकी बीमारी वैसी की वैसी बनी हुई है, उसको कहीं से कोई आराम नहीं मिल रहा, क्योंकि ऐसी कोई मैडिसि निरंतर आ रहे हैं, महिलाएं आ रहे हैं, पुरुस आ रहे हैं, कम उमर के बच्ची आ रहे हैं, जादा उमर के लोग आ रहे हैं, हम उनका कुछ दिन टीटमेंट करते हैं और वो पूरी तरह स्वस्त हो जाते हैं, दोस्तों अगर आपको पेट संबल दित कोई भी रोग है, आप बिना समय गवाए अपना लागों रुपे खर्च होने से भी आप बचा सकते हैं आप नियोर्ट्रीपी टीट्मेंट कुछ दिन जरूर ट्राई करें जहां आपको कोई रास्ता नजर नहीं आ रहे हैं आप ठक चुके हैं आप हार चुके हैं आपका बहुत सारा पैसा खर अपर ठीक करते हैं जब आपका डैजे शिस्टम प्रोपटीक हो जाएगा इंटरेस्टाइंड की परिष्टेल्टी मोमेट ठीक हो जाएगी आपका प्रोसीस ठीक प्रिकार से वर्क करने लगेगा आपका पेडेली साफ होने लगेगा आपके माइंड पर प्रेशर पर दीद कर सकते हैं वहिiable क्षाणा खाकर कुल्टा ना लेटे बहुत से लोग कंप्लेंट करते क्क खाना खाकर कुल्टा लेटे हो मेरी दिक्कत बढ़ जाती तो दोस्तों आपको कुल्ड़ा लेट नहीं है जब आपनें चीजों को बिल्कुल 100% आवाइड करते राजमा छोद ले उड़त की दाल मिर्च मसाले कोल ड्रिंग पीजा बर्गर चाव मिन यह जो चीज़ें आपको तुरंत बंद कर देनी चाहिए नौन वेज आप लेते तुरंत छोड़ दो 108% कुछ दिन आपको बंद करना ही पड़ेगा पानी कम पी थे पानी की मातरा को बना तो दस्य प्रेग्रस पानी आप देली पीए तो निश्चिती आपकी आईविस की समस्या हमेशा के लिए ठीक होने वाली है दोस्तों उमीद करता हूँ वीडियो आपके लिए बहुत इंफ लाइक शेयर करें वीडियो को लाइक करना ना बोले और बैल आइकन बटन ज़रूरी जबा दें जिससे कि जो भी वीडियो फीचर में हम बनाए उसका नॉटिफिकेशन टैम टैम आपको मिलता रही है जान्यवा झाल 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 झाल